How to fix Vivo Y19 WiFi problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि वीवो के फ़ोन पे आप वाईफाई प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। वाईफाई के चलते आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी इशू, कोई भी प्रॉब्लम आ जाते हैं तो उनको कैसे फिक्स करना है, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के लिए सॉल्यूशन बताऊंगा। तो वीडियो को ध्यान से देखिए और शुरू से लेकर अंत तक देखिए, प्रॉब्लम आपका डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को देर ना करते हुए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले जाके आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर जो है फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें जो है क्या करना है, सेटिंग पर जाना है। ठीक है, सेटिंग पर जाके स्क्रॉल डाउन करके नीचे यहाँ पर आपको जाना है सिस्टम मैनेजमेंट पर। ठीक है, सिस्टम मैनेजमेंट यहाँ पे है दोस्तों। सिस्टम मैनेजमेंट पर जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करें, बैकअप एंड रीसेट पर जाए और रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको रीसेट सेटिंग सबसे नीचे आप देख सकते हैं, उसमें क्लिक करना है, पासवर्ड को देना है। दोबारा से आपको रीसेट सेटिंग नीचे पर मिलेगा रेड ऑप्शन पे, उसमें क्लिक करके नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। ठीक है, आपका वाईफाई इंक्लूडेड है तो आपका वाईफाई भी रीसेट हो जाएगा। ये कर लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एप्लीकेशन एंड परमिशन पर जाना है, ऐप मैनेजर पे जाना है। उसके बाद दोस्तों थ्री डॉट्स पर क्लिक करके आपको जो है दोस्तों यहाँ पे शो ऑल ऐप्स कर देना है, यानी कि शो सिस्टम पर क्लिक करना है और स्क्रॉल डाउन करके पूरा नीचे आपको चले जाना है। ठीक है, पूरा नीचे आपको जाना है। लास्ट में आपको मिलेगा वाईफाई का ऑप्शन, उसमें जाइए, फोर्स स्टॉप कीजिए। इंटर फोर्स स्टॉप करने के बाद ओके पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है, वरना आपका फोर्स स्टॉप नहीं होगा। ये कर लीजिए। उसके बाद जाइए इंटरनल स्टोरेज पर, क्लियर डेटा पर क्लिक करके यहाँ पे भी ओके पर क्लिक कीजिए, वरना क्लियर डेटा भी नहीं होगा। क्लियर डेटा कर लीजिए। उसके बाद बैक कीजिए। बैक करने के बाद दोस्तों परमिशंस यहाँ पर ऑलरेडी अलाउड रहेगा, ठीक है, तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये कर लेने के बाद दोस्तों आप जो है डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट करें। डिवाइस रिस्टार्ट करने के बाद वाईफाई पर जाए। वाईफाई पर जाने के बाद इसको ऑन करें। ऑन करने के बाद एडवांस सेटिंग पर जाए और नेटवर्क, ठीक है, नेटवर्क नोटिफिकेशन और स्कैनिंग ऑलवेज अवेलेबल दोनों को ऑन कर देना है। दोनों को ऑन करने के बाद दोस्तों बैक कीजिए, आपका जो यहाँ पर प्रॉब्लम है वाईफाई का वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हैं। ठीक है, मोबाइल सॉफ्टवेयर भी दोस्तों एक सबसे अच्छा सॉल्यूशन आपके लिए बन सकते हैं। मोबाइल सॉफ्टवेयर को भी अपडेट करके यूज़ जरूर करें, इससे भी आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होगा, ठीक है। और दोस्तों कभी-कभी क्या हो जाते हैं, हम जिसके फ़ोन से वाईफाई लेते हैं, ठीक है, यानी कि जो वाईफाई हम, जो हॉटस्पॉट शेयर करते हैं तो उस फ़ोन पे भी कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो उनका हॉटस्पॉट लिमिट वगैरह चेक कर लिया आप, ठीक है, और उनका इंटरनेट कनेक्शन वगैरह चेक कर लें, इंटरनेट कनेक्शन ऑन है या नहीं है, ठीक है, तो उन सबसे भी आपको प्रॉब्लम आ सकते हैं। तो उस हॉटस्पॉट वाले जो डिवाइस है उसको भी आप अच्छे से चेक करें, यदि उसमें बिल्कुल सही है तो आपके फ़ोन पे जो मैंने सॉल्यूशन बताया उसको करें, ठीक है, उससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों यह था वाईफाई प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जाके लाइक जरूर करें। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.